दोस्तो आप लोग हमारा चैनल आज ही सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए और शेयर कीजिए दोस्तो इस चैनल को इसलिए सब्सक्राइब जरूर कर लें क्यों कि हम जो घरिलू नुस्खे आपको बताते हैं उनसे आपका जीवन स्वस्थ और एनर्जेटिक बनता है साथ प्याज से थाइराइड को कम करने की तरीके बताएंगे दोस्तों प्याज में एंटी फंगल एंटी वेक्टीरियल और एंटी एंफलीमेंटरी गुन होते हैं जो कैंसर से लड़ने में हमारी मदद करते हैं इसके अलावा इसमें बिटामिन और मिनरल्स भी भरबूर मात्रा मे पाये जाते हैं जो हमारे शरीर को पोशन देते हैं और बिमारियों से हमें हमेशा के लिए बचाते हैं लेकिन दोस्तों क्या आप जानते हैं कि प्याज को सिर्फ गरदन पर रगडने मातर से आपका थाइराइड कंट्रोल हो सकता है प्याज में सलफर पाये जाता है जो सू को बहुत देर बाद पता चलते हैं जब इस बीमारी के बारे में पता लगता है तो बहुत देर हो चुकी होती है इसकी शुरुआत इम्यून सिस्टम में गड़वड़ी से होती है जिसके चलते छोटे रोगों से लेकर बड़े बड़े रोग उत्पन होने लगते हैं और अगर आप भी इस समस्या से जूज रहे हैं तो आज हम आपको ऐसे घरे लूप आए के बारे में पताएंगे जिसे आप बिना किसी संकोच के कर सकते हैं दोस्तों आपने सुना होगा कि प्याज को मोजे में रखने से आपका शरीव डिटॉक्स होता है और आप बिमारियों स इसे बचे रहते हैं इसी तरह गरदन पर थाईराइड ग्लेंड के आसपास इसे रगटते हैं तो थाईराइड कंट्रोल हो जाता है अब तरीका देखिए कि कैसे आप प्याज का इस्तिमाल थाईराइड के लिए करेंगे इस उपचार को करने के लिए सब से पहले आप एक प्याज ले लें प्याज को लेकर उसे दो हिस्सों में काट लें फिर इसे थाईराइड ग्लेंड के आसपास क्लॉकवाईज मसाज करें मसाज करने के बाद गरदन को धोए नहीं बलकि रात भर के लिए ऐसे ही छोड़ दें प्याज का रस अपना काम करता रहेगा ये ब इसलिए अपने थाईराइड को कंट्रोल करने के लिए एक बार इस उपाय को जरूर आजवाएं आज के वीडियो में इतना ही दोस्तों फिर मिलेंगे एक नए विशे के साथ जब तक हमें दीजिये अजाजत नमस्कार